मेरा नाम दीब बालु जी आज क्या को समझते लेकर आप पहुंचे हैं आज बालु गाउं की पंचायत आई है और पंचायत इसलिए आई है जो पूंडरी से और जो बालु जो खोली कसान इंसे जो नहर गुजरी है तो जो खोली गाउं के लोग जो गंदा नाडा है ना बालों फाक जी पानी बता है थो पानी प्रकते हैं जसने यह चला रख्या है और जो यह गाउं के कर रहे हैं हम जो खोली गाम को सरमानी चाहिए कि जो उसको खराब करने हैं और जिसको बंद के रहा दिया जाए यदि इसको बंद नहीं कराएंगे और आने वाला टैम में दस दिन का टाइम देते हैं सरकार को यदि बंद कराएं तो मिरुड़ वह चांक टाक्टर लें यहां पहुंचेंगे और अपना प्रतासन जो भी आमने करना वह करांगा जो आपका कहने का मतलब जो नहर का पाणिया उसको आप पीड़े में यूज करते हैं जो कि पिछले आपके गाउं से पिछले गाउं दुबारा दूसित किया जारे उसमें गंदा पाणी छोड़ा जारे जो गाउं का नाड पाणी चलाते है जो बारू क्सान गाउं में नहर जो नहरी है उसमें नहर का पाणी आता है वो पीने वास्ता है उसमें बदबू आती है पनार्सीदा सेग्जियो को टीवी इंजिनियर पुंडरी वाटर सर्विसी डूइजन कैथल अज गाउं के लोग मिलें अजरत क्या मामला हो जो ये वालू जो यह रप्रिय अपड़ी से लोग आये हैं उन्होंने कंपलेंट कि 52 कि उमारे उसमें जो पर इंद दौफ्ष पानी डाला हुआ है तो उसमें लिकर के दिया है कि उसमें गंदा पानी नहीं डाला जाए हमने त्रुंच परभाव से सब्डिविजन ओफिसर सिरी मुनिश गोईल को नहां बलाया और बुला करके उनको कहा कि किसी भी हालत में किसी भी हालत में कोई गंदा पानी वा सट्रीट नालियों का पानी जिखोली डिस्टिब्यूटरी में नहीं डाला जाना चाहिए क्योंकि यह एंजीटी की गाइडलाइन के वरूद है और इसमें बंदा पानी नहीं डाल सकते हैं वैसे हमारी नोलेज में पहले नहीं था और हमने एक दो बार सरपंच जपुली को इस बारे में हमने नोटिस भी दिये हुए हैं और मैंने उनको खुद भी कहा हुआ है अगर नोटिस के बाद भी अगर वो नहीं रोकते तो हम उसकी कंप्लेंट फुली स्टेशन में देंगे और इस पर कारवाई करने के लिए उनको प्रामर्स बेचेंगे